हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? वेल, आज के इस वीडियो में हम Unboxing और फर्स्ट इंप्रेशन करने के लिए जा रहे हैं Realme Buds Wireless 2S Neckband का। इसे मैंने Flipkart से Purchase किया है 1299 के price Point पे। एंड गाइस, ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ Unboxing और फर्स्ट इंप्रेशन वाला होने वाला है, क्योंकि आज ही रिसीव किया है, थोड़ा बहुत तो टाइम चाहिए यार इसकी अच्छी तरीके से टेस्टिंग करने में। तो भाई मैं कोशिश करूंगा कि कल शाम तक इसका एक डिटेल रिव्यू इसी चैनल पर लाने का, तब तक मुझे टाइम मिल जाएगा अच्छे से इसकी टेस्टिंग वगैरह करने के लिए। Unboxing वीडियो इसलिए डाल रहा हूँ ताकि आप लोगों को ना एक फिजिकल ओवरव्यू वगैरह मिल जाए, बिल्ड क्वालिटी वगैरह के बारे में आपको पता चल जाए। तो वीडियो को देखते रहिए। सो गाइस, तो ये रहा हमारे सामने में Realme Buds Wireless 2S का बॉक्स, और बॉक्स पे आपको इस नेकबैंड की काफ़ी बड़ी फोटोग्राफ्स देखने को मिल जाती है। ऊपर से आपको यहाँ पे ब्रांडिंग भी करी गई है। बैक साइड की बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे आपको थोड़े बहुत मेजर फीचर्स वगैरह यहाँ पे मेंशन करे गए, जैसे कि आपको एनवायरमेंटल नॉइज कैंसिलेशन के साथ में आपका आ जाता है। 11.2 mm के डायनेमिक ड्राइवर का इस्तेमाल किया गया, साथ में रियल एच डी साउंड को सपोर्ट करता है। ट्वेंटी मिनट चार्ज करते हैं तो सेवन आवर्स तक का प्लेबैक टाइम आपको प्रोवाइड कराता है, यानी कि फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। अप टू ट्वेंटी फोर आवर्स तक का प्लेबैक टाइम आपको देखने को मिलता है। डुअल डिवाइस को यहाँ पे आप सपोर्ट करके आपका करता है। वहीं पे ब्लूटूथ वर्जन 5.3 का इस्तेमाल किया गया है। एमआरपी वगैरह यहाँ पे मेंशन करेगी ये, बट ये आपको 1299 के price Point पे लॉन्च प्राइस पे ये आपको मिलेगा। मे बी शायद बाद में जो है ये 1500 के price Point पे मिलेगा दोस्तों। तो यहाँ पे बॉक्स पे यही सब कुछ मेंशन है। तो चलिए फटाफट इसको हम करते हैं ओपन। तो यहाँ पे इसका ये सील है, इसको हम करते हैं कट। सो गाइस, तो बॉक्स हो गया है हमारा ओपन, और यहाँ पे आपको एक यूजर मैनुअल देखने को मिल जाता है जिसमें सारे इंस्ट्रक्शंस वगैरह दिए गए हैं कि इस नेकबैंड को आप किस तरीके से ऑपरेट वगैरह कर सकते हैं। तो प्लीज़ इसे रीड कर लीजिएगा जब भी आप Purchase करते हैं। तो इसे करते हैं हम साइड में। एक आपको यहाँ पे दो एक्स्ट्रा पेयर ऑफ सिलिकॉन के ईयर टिप्स भी प्रोवाइड कराए गए हैं दोस्तों। एक मे बी साइज जो है वो बिगर साइज़ का है और एक आपका स्मॉलर साइज़ का होगा मे बी। तो जी हाँ, एक आपका यहाँ पे बिगर साइज़ का है, एक स्मॉलर साइज़ का, और यहाँ पे एक प्री इंस्टॉल है मीडियम साइज़ का। तो इसे भी हम करते हैं साइड में। यहाँ पे एक आपको USB type A to type C charging cable भी देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे इसको हम निकाल लेते हैं, देखते हैं बिल्ड क्वालिटी कैसी है। तो भाई यहाँ पे काफ़ी टाइनी सा, ज़रा सा, इतना सा ही आता है। तो यहाँ पे रियलमी की ब्रांडिंग भी आपको इसके चार्जिंग केबल पे देखने को मिल जाती है और type A to type C charging cable देखने को मिल जाता है। बिल्ड क्वालिटी यहाँ पे एवरेज आपको मिलती है, ठीक ठाक ही मिल जाता है, बट लेंथ वाकई में काफ़ी छोटा है। साइड करते हैं, आते हैं अपने मेन डिवाइस का। तो यहाँ पे ये रहा हमारे सामने में Realme Buds Wireless 2S देखने को मिल जाता है। इसे हम करते हैं इस केस से बाहर। चल भाई निकल जा फटाफट। ओके गाइस, डब्बे को करते हैं साइड में, आते हैं अपने मेन डिवाइस पे। तो गाइस यहाँ पे अगर मैं लुक और डिज़ाइन की बात करूँ तो इसका जो नेक बैंड है वो टोटली आपको मैट कलर कोटिंग के साथ में देखने को मिल जाता है। जबकि ईयरबड्स की बात करूँ तो यहाँ पे आपको मैट और ग्लोसी कलर कॉम्बिनेशन का इस्तेमाल किया गया है दोस्तों। वहीं पे यहाँ पे जो लेफ्ट हैंड वाला साइड है उसमें आपको यहाँ पे रियलमी की ब्रांडिंग भी देखने को मिल जाती है दोस्तों। वहीं पे राइट हैंड साइड में आपको जो है सारे के सारे जो है कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं। उसी के नीचे में आपको एक सिंगल एलईडी भी देखने को मिल जाती है। नीचे एक साइड से आपको USB type C charging port देखने को मिलेगा इस चार्जिंग केस को चार्ज करने के लिए। बट गाइज यहाँ पे जो है ना ये काफ़ी ज़्यादा बेकार काम किया गया कि इसका चार्जिंग जो पोर्ट है ना उस पर किसी टाइप का सेफ्टी कैप का इस्तेमाल नहीं किया गया, तो डस्ट वगैरह इसके अंदर में जाता है। तो ये काफ़ी बेकार सा मुझे लगता है, अक्सर ऐसा ही मिलता है रियलमी या फिर डीजो वगैरह ले लो उसके साथ में दोस्तों। आते हैं इसके बिल्ड क्वालिटी के ऊपर में गाइस, तो यहाँ पे इसका जो नेक बैंड है वो किसी टाइप का सिलिकॉन मटेरियल का इस्तेमाल किया गया जो कि काफ़ी हद तक थिकनेस यहाँ पे ठीक है और सॉफ्ट है, स्मूथ भी लग रहा है, फ्लेक्सिबल भी काफ़ी है, तो इजली फोल्ड वगैरह करके कहीं पे भी लेके जा सकते हैं, आ सकते हैं। बैटरी चैम्बर की बात करें तो यहाँ पे आपको टोटली जो है प्लास्टिक का इस्तेमाल किया गया है और लुक और फिनिश काफ़ी अच्छी है और प्लास्टिक की क्वालिटी भी मुझे यहाँ पे ठीक ठाक लग रही है दोस्तों। जो बटन्स है वो भी यहाँ पे आपको प्लास्टिक का देखने को मिल जाता है और जो फीडबैक है बटन का वो ठीक ठाक यहाँ पे मुझे लग रहा है, क्लिकरी टाइप का आपको फीडबैक देता है। वायर की बात करें तो यहाँ पे आपको राउंड शेप का वायर देखने को मिल जाता है दोस्तों, जिसकी थिकनेस यहाँ पे जो है मुझे लग रहा है कि काफ़ी डिसेंट आपको मिल जाती है, लॉन्ग टर्म तक आप इस्तेमाल कर सकते हैं मुझे ऐसा लग रहा है। ईयरबड्स की बात करें तो ये भी आपको टोटली प्लास्टिक का देखने को मिल जाता है दोस्तों, बट फिनिशिंग अच्छी है और प्लास्टिक की क्वालिटी भी यहाँ पे आपको स्लाइटली प्रीमियम सा फील कराएगा। ऊपर से मैग्नेटिक है तो यहाँ पे मैग्नेट की पावर यहाँ पे काफ़ी डिसेंट आपको देखने को मिल जाती है और मैग्नेटिक ऑन ऑफ का भी इसके अंदर में आपको देखने को मिलता है, तो वो तो डिटेल रिव्यू में आपको पता चल ही जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पे लुक और डिज़ाइन मुझे मतलब कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं लग रहे, इसी टाइप के लुक और डिज़ाइन जो है ना आपको इनसे पहले वाले जो नेकबैंड्स आते हैं ना, इनके रियलमी के हो या डीजो के हो, ऐसा ही कुछ आपको देखने को मिलता है। हल्का सा ना पैटर्न वगैरह कुछ डाल देते हैं इसके ऊपर में, बस वही चेंजेस होता है दोस्तों। वहीं पर बिल्ड क्वालिटी प्राइसिंग को कंसिडर करें अगर 1299 तो उसके हिसाब से यहाँ पर आपको सेटिस्फाई कर देगा बिल्ड क्वालिटी। वहीं पे परफॉर्मेंस की बात करें तो भाई डिटेल रिव्यू का इंतजार कीजिए, कल तक आपको मिल जाएगा, सारे कंफ्यूजन्स आपके दूर हो जाएंगे। म्यूजिक कैसा है इसका, बैटरी परफॉर्मेंस कैसी है, कॉल क्वालिटी कैसा परफॉर्म करता है, गेमिंग में कैसा परफॉर्म करता है, सब कुछ आपको क्लियरली ऑनेस्टली पता चल जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए thank you, take care and bye bye.